Hello students, welcome again to Easy Learn. Friends, आज का हमारा टॉपिक है Future Perfect Tense का Negative Sentence. देखिए फ्रेंड्स, Future Perfect Tense का अफर्मेटिव मैंने अगले वीडियो में अपलोड कर दिया है, यानी कि हमारा डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया, चाहे तो वहां से आप चेक करके हमारा वीडियो बिल्कुल इजीली देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, इसको हम देखते हैं Future Perfect Tense का Negative Sentence. इसमें क्या होता है, रूल होता है फ्रेंड्स। इसमें क्या आते क्या करेंगे, यानी कि आई और तथा वी के साथ हम शैल have, यानी शैल हैव का प्रयोग करेंगे और अदर, अदर सब्जेक्ट के साथ, अदर सब्जेक्ट के साथ हम will have का प्रयोग करेंगे। यानी कि यहाँ पर हो जाए आई और वी के साथ शैल हैव का प्रयोग करेंगे और अदर सब्जेक्ट के साथ हम will have का प्रयोग करेंगे। यानी Negative Sentence बनाने के लिए will, will या शैल, शैल के बाद हम नॉट का प्रयोग करते हैं, यानी कि यहाँ पर हमारा जो नॉट का प्रयोग करते हैं, प्रयोग करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इसका सेंटेंस देख लेंगे, जिससे आपको बिल्कुल अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा कि Future Perfect Tense का Negative Sentence किस प्रकार हम बनाएंगे। देखिए बिल्कुल आप बिल्कुल इजीली, बिल्कुल आसान तरीके से आप बना लेंगे सेंटेंस। ये देखिए, वह एक पत्र नहीं लिख चुकी होगी, यानी कि चुकी होगी, यानी कि Future Perfect Tense का ये सेंटेंस है। ये इसमें हमारा नकारात्मक भी आप दिख रहा है कि नहीं लिख चुकी होगी, यानी कि इसको कैसे हम बनाएंगे। सबसे पहले वह, वह के लिए यहाँ पर हम सी का प्रयोग करेंगे, यानी कि सी, और फिर इसके बाद हमारा will, will के बाद हम नॉट का प्रयोग करेंगे, यानी she will not have, will और हैव के बीच में ही हम नॉट का प्रयोग करेंगे, यानी she will not have written, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म हो जाएगा, राइटन ए लेटर, लेटर, यानी she will not have written a letter. Next देखेंगे, तुम्हारे सोने से पहले बच्चे ने दूध नहीं पिया होगा, यानी कि इसको सबसे पहले ऐसे वाला बना लेंगे कि बच्चे ने दूध नहीं पिया होगा उस, उसके सोने से पहले, यानी कि इसको देखिए ऐसे बनाएंगे, द, यहाँ पर हो जाएगा हमारा the child, The child, फिर उसके बाद क्या हो जाएगा, will, will का प्रयोग करेंगे, उसके बाद हम नॉट का प्रयोग करेंगे, not have, और ड्रिंक मीन्स पीना होता है और उसका हम थर्ड फॉर्म रखेंगे यानी कि ड्रंक हो जाएगा यहाँ पर, यानी कि ड्रंक द मिल्क। और हम पहले के लिए किस चीज का प्रयोग कर देंगे, बिफोर का, यहाँ पर हमारा हो जाएगा बिफोर, उसके बाद बिफोर ही स्लीप, यहाँ पर हो जाएगा हमारा ओ, यहाँ पर ई रहेगा, डबल ई एल यानी कि S L double E P S sleeps हो जाएगा, यानी कि the child will not have drunk the milk before he sleep, यानी उसके सोने से पहले। इसी तरह नेक्स्ट देखेंगे फ्रेंड्स, ये देखिए अध्यापक के आने से पहले मैं अपना कार्य समाप्त नहीं कर चुकूंगा, यानी कि इस सेंटेंस को ऐसे भी हम बोल सकते हैं कि मैं अपना कार्य समाप्त नहीं कर चुकूंगा अध्यापक के आने से पहले, यानी कि सबसे पहले इस स्टेप को हम रख लेंगे, फिर उसके बाद हम इस स्टेप को रखेंगे, यानी यहाँ पर हो जाएगा हमारा मैं के लिए हम आई लगा देंगे, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा आई, और उसके बाद आई के साथ हम किस चीज का प्रयोग करेंगे, शैल का, यानी कि आई, आई, आई शैल हैव, फिर उसके बाद हमारा नॉट हो जाएगा, नॉट और फिनिश मीन्स क्या होता है, समाप्त करना, उसका हम थर्ड फॉर्म रखेंगे यानी फिनिश्ड हो जाएगा, फिनिश्ड माई वर्क, यहाँ पर वर्क हो जाएगा, ये देखिए यहाँ पर वर्क हो जाएगा। और पहले के लिए हम किस चीज का प्रयोग करेंगे, बिफोर का, बिफोर the यानी कि टीचर के आने से पहले आता है, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा टीचर, टीचर कम, कम्स हो जाएगा, यानी कि I shall have not finished my work before the teacher come, comes हो जाएगा। सो फ्रेंड्स आप बिल्कुल ध्यान से देखते चलिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, तुम्हारे जाने से पहले वह पत्र नहीं लिख चुकी होगी। इस सेंटेंस को कैसे हम बनाएंगे, ये देखिए, यानी कि इसको ऐसे भी लिख बोल सकते हैं कि वह पत्र नहीं लिख चुकी होगी तुम्हारे जाने से पहले, यानी कि इसको इसका स्टेप पहले हम इसको हम बना लेंगे फर्स्ट नंबर पर और सेकेंड नंबर पर इसको हम बना लेंगे। तो देखिए इसको कैसे हम बनाएंगे, यानी कि वह, वह के लिए स्त्री लेंगे, यानी कि यहाँ पर हमारा हो जाएगा सी, सी हो जाएगा। सी के बाद हम विल का प्रयोग करेंगे, विल, और उसके बाद हम किस चीज का प्रयोग करेंगे, नॉट का, फिर उसके बाद हो जाएगा, सॉरी यहाँ पर हैव हो जाएगा, यानी कि सी विल नॉट हैव और फिर लिख चुकी होगी, राइट में लिखना होता है रिटर्न यहाँ पर हो जाएगा, वर्ब का थर्ड फॉर्म हो जाएगा यहाँ पर, written the letter, यहाँ पर हम आ जाएगा लेटर। और पहले के लिए हम किस चीज का प्रयोग करेंगे, बिफोर का। यहाँ पर हमारा हो जाएगा बिफोर यू गो, यानी कि she will not have written the letter before you go, तुम्हारे जाने से पहले। इसे नेक्स्ट देखेंगे, उसने सोने से पहले बच्चा, उसके सोने से पहले बच्चा दूध नहीं पी चुका होगा। यानी कि इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि बच्चा दूध नहीं पी चुका होगा उसके सोने से पहले। इसको हम कैसे बनाएंगे, ये देखिए, यानी सबसे पहले इसको रख, यहाँ से हम रख लेंगे, यानी कि द चाइल्ड, यानी कि द चाइल्ड, फिर उसके बाद हम विल का प्रयोग करेंगे। सिर्फ आई और वी के साथ हम शैल हैव का प्रयोग करेंगे और अदर सभी सब्जेक्ट के साथ हम विल का प्रयोग करेंगे, यानी कि द चाइल्ड विल, फिर उसके बाद हम लगा देंगे नॉट, फिर हमारा हो जाएगा हैव। ड्रिंक मीन्स पीना होता है, उसका थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, ड्रंक, यानी कि यहाँ पर हमारा हो जाएगा ड्रंक मिल्क, यहाँ पर हो जाएगा मिल्क। और फिर पहले के लिए हम बिफोर का प्रयोग लगा देंगे, यानी कि बिफोर ही सोने से, यानी कि स्लीप हो जाएगा, यानी कि sleeps. The child will not have drunk milk before he sleeps. So friends, you must have understood the whole concept. Friends, आपको बिल्कुल अच्छी तरह से क्लियर समझ में आ गया होगा कि Future Perfect Tense का Negative Sentence कैसे बनाते हैं। आई तथा वी के साथ शैल हैव का प्रयोग करेंगे और अदर सब्जेक्ट के साथ विल हैव का, और विल और शैल के, शैल के बाद में हम नॉट का प्रयोग करते हैं, यानी कि अदर हमारा सेंटेंस बिल्कुल आप इजीली देख चुके हैं। सो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आई होप आज का वीडियो आपको बिल्कुल अच्छा लगा होगा। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, thank you so much for watching my video.